लड़कियों के इनर्स वो सफेर या स्किन कलर के ही होने चाहिए, स्कुर्ड की एक पर्टिकलर लेंथ ही तक ही होने चाहिए और डाक कलर्स यूज नहीं करने चाहिए, बॉईज ने एकदम बारीक कत्रे हुए है, एकदम छोटे से बाल रखने चाहिए, ऐसे है तो गर्स का आपको अगर इंस्ट्रक्शन देना हो तो आप वर्बली हमको बोलो, लेकिन ऐसे ओपनली लिख के आप आज गर्स एंबरास फिल करी है, वो टॉलेटरीस को लेके रेस्ट्रिक्शन डाले है, इस नाचरल हमारा जो है, उन चीजों के लिए भी इन लोगों ने इतना ऐसे stupid rules बना के रखे है, अगर किसी को emergency चाहिए, तो कोई escort लेके जाएगा, अभी 7th के standard या 10th standard के साथ, वो escort जाके क्या करेगा, यह हमको नहीं पता है, यह किस चीज़ के और किस हिसाब से यह rule बनाएगे, क्या उनको promote करता है, यह हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, सर हमको जो कुछ भी यह diary दिया है, उसमें ऐसे जो कुछ भी rules है, जो कि school बोल रहा है, एकी discipline के लिए, for safety of children, यह ठीक है, safety maintain कर रहे हैं, पर कहां तक होनी चाहिए, आप उनका fundamental rights, child rights, wallet कर रहे हैं, यह स्कूल को नहीं लगता क्या, अगर नहीं तो यह आप हमको बता रहे हैं कि innerverse क्या होने चाहिए, उसका color क्या होना चाहिए, size क्या होने चाहिए, length कितनी होने चाहिए, यह कितना आप interfere कितने तक करोगे, और जो कुछ भी toilets, unionals के problem है, यह जो की number भी available नहीं है, ladies के लिए, gents के लिए, तो हमारे बच्चे, बच्चे या जिदर भी जाते है, safety, खुद maintain करें, तो हमको यह लगता है, जो कि इन्होंने रूल्स दिये, यह सब रूल्स उन्होंने जो कुछ भी दिये, वो नाजाएज है, फैस उनको बदले, हमको एक चार-चार आफिडिविट्स भी दिये, अलग-अलग नाम से, जो कि मुझे और मेरे हस्बन को दोनों को भी फाइल करक देने यालंग with my name and signature.